Chany Ki Daal Khaya Kro, बुखार कभी आपके करीब भी नहीं आएगा। रोज़ाना गन्ने का रस पीने से आंखों की कशिश बढ़ जाती है। नाखून मुंह में डालने से yaddasht ki kamzori हो जाती है। अगर आप गुर्दों की सलामती चाहते हैं तो रात को पेशाब करके सोया करें। गुलाब का फूल सूंघ कर सोने से नींद बेहतरीन और सुकून की आती है। रात को कोई किताब पढ़ते हुए सोया करें, इससे आंखें थक जाती हैं और नींद भी अच्छी आती है। बैतुल खला में कपड़े मत लटकाया करें, इससे बीमारियां आती हैं। कच्चा दूध पीने से रंग गोरा हो जाता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए दोपहर के वक्त मुट्ठी भर चने खाओ। अगर अपनी उम्र बढ़ानी है तो ठंडी ग़िज़ाएँ ज़्यादा इस्तेमाल करें और गर्म ग़िज़ाएँ बहुत कम इस्तेमाल करें। हर खाने के ऊपर पिसी हुई अदरक शामिल कर लेने से जल्दी बूढ़े नहीं होंगे। कच्ची गोभी के पत्ते चबा लेने से शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। जो रोज़ाना रोटी के साथ एक टमाटर खा ले, उसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। ज़्यादा पानी इस्तेमाल करने से अक्ल बढ़ती है और गुस्सा कम होता है। सांस की bimari से बचने के लिए खीरा रोज़ाना खाने का मामूल बनाएं। जिन औरतों की जिल्द सूखी सी हो, ऐसी औरतें नाशपाती रोज़ाना खाया करें। अगर वहम की bimari लग जाए तो घर में ज़्यादा सब्जियां इस्तेमाल करें। पाँव के दर्द से निजात के लिए पाँव के अंगूठे पर सरसों के तेल से मालिश कर लिया करो, दर्द जैसा भी हो दूर हो जाएगा। सोते वक्त चेहरे पर मूंगफली का तेल लगाओ, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। सुबह का नाश्ता करने के बाद एक दाना इलायची का चख लिया करो, बूढ़े लोगों की तरह सांस फूलने का मसला नहीं होगा। अमरूद खाने से डिप्रेशन भाग जाएगा। जिस घर में बिल्ली बच्चे पैदा कर दे, ऐसा घर रिज़्क से माला माल हो जाता है और रिज़्क की तंगी नहीं आती। मैदे को हमेशा फिट रखना चाहते हो तो चक्की वाले आटे में बाजरा, काले चने और जौ का आटा मिक्स करके खाया करो, ज़िंदगी भर मैदा फिट रहेगा और ता देर जवानी कायम रहेगी। दिमाग की थकावट की सूरत में मीठे आलू उबाल कर खाने से दिमाग चुस्त होगा। रोज़ाना अदरक वाला पानी पीने से ज़िंदगी भर खून गाढ़ा नहीं होगा। खाना जल्दी हज़म ना होता हो या पेट की bimari हो तो खाने के बाद सिर्फ एक चुटकी सौंफ फांक लिया करें। जिन बच्चों की नज़र कमज़ोर हो जाए उनको सौंफ रोज़ाना चखाई जाए। जर्मनी के अंदर बच्चों को दवाई वगैरह नहीं दी जाती, बल्कि सौंफ खिलाई जाती है। खाने के अंदर अदरक, हल्दी और काली मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा किया करें। जो पाँव की रोज़ाना मालिश करके सोए, ऐसा इंसान बहुत कम बीमार होता है। कैंसर के मर्ज़ के लिए केला फ़ायदेमंद है। हल्के रंग का लिबास पहनने से जिल्द खूबसूरत और नरम हो जाती है। जिन लोगों का बार बार दिल ख़राब होता हो या उल्टी आती हो, वो इलायची चबाते रहें।
आयतुल कुर्सी शरीफ की इकतालीस बार तलावत मुआलिज की दवा की मोहताजी ख़त्म कर देती है। दही के इस्तेमाल से दिल मजबूत होता है और मैदा ताकतवर हो जाता है। खुश्क अनारदाना इस्तेमाल करने से भूख बढ़ जाती है। चेहरे पर बुढ़ापा नज़र आने लगे तो रोज़ाना सेब और अनार इस्तेमाल कर लिया करो, चंद दिनों में बुढ़ापा गायब हो जाएगा। अगर सांस लेने में दुश्वारी पेश आती हो तो अदरक वाली चाय बनाकर पी लो। भूख लगने पर भी कुछ खाने को दिल ना करे तो गुड़ का इस्तेमाल करें। जिन लोगों को मैदे की तेज़ाबियत का मसला हो वो अचार खाने से बचें। चेहरे पर टमाटर का रस लगाने से चेहरा साफ हो जाता है।